Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 31 मई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, who has become the new chief secretary of Karnataka? Karnataka की नई मुख्य सचिव कौन बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा वंदिता शर्मा बनी है। ए इसका करेक्ट आंसर है। कर्नाटक गवर्नमेंट ने सीनियर आईएएस ऑफिसर वंदिता शर्मा को स्टेट की न्यू चीफ सेक्रेटरी अपॉइंट किया है और ये 1986 बैच के आईएएस ऑफिसर ये प्रेजेंट के अंदर additional chief secretary and development commissioner है और ये किसका स्थान लेने वाली है? ये पी रवि कुमार का स्थान लेने वाली है जो 31 मई को ये रिटायर होने वाले हैं। और ये जो सीनियर आईएएस ऑफिसर है ये 2023 तक इस पोस्ट पर बनी रहेगी। 2000 में टेरेसा भट्टाचार्य, 2006 में मालती दास और 2017 में रत्ना प्रभा के बाद में 39 नंबर की ये जो चीफ सेक्रेटरी है ये इस पोस्ट पर होने वाली ये फोर्थ नंबर की जो वुमन है ये बनी है। चलिए appointment of top 5 famous womens को हम रिवाइज करें। First woman fighter pilot of Indian army, तो ये कौन बनी है? अभिलाषा बराक बनी है। New female prime minister of France, तो ये बनी है Elisabeth Borne. New chairperson of central board of secondary education, तो ये बनी है Nidhi Chhibber. The new CEO of Aditya Birla Capital, तो ये कौन बनी है? विशाखा मुले बनी है। New director of forest research institute, तो ये बनी है रेणु सिंह। तो आपको याद रखना है जो कर्नाटक की न्यू चीफ सेक्रेटरी है ये बन गई है Vandita Sharma. Second number question है, where has prime minister Narendra Modi inaugurated the world's first nano liquid urea plant? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व के पहले नैनो तरल यूरिया संयंत्र का कहां पर उद्घाटन किया है? तो ये उद्घाटन किया गया है गांधीनगर गुजरात के अंदर। बी इसका करेक्ट आंसर है। नैनो यूरिया की हम बात करें तो अभी तक जो यूरिया होता है ये सॉलिड फॉर्म में यूज लिया जाता है, लेकिन जो नैनो यूरिया है ये पूरी तरह से लिक्विड फॉर्म में होने वाला है। और सॉलिड यूरिया बोरे के अंदर मिलता था, लेकिन अब जो नैनो यूरिया है ये बॉटल्स के अंदर आपको अवेलेबल होने वाला है। और इस लिक्विड यूरिया को नैनो टेक्नोलॉजी द्वारा ये डेवलप किया गया है।
और इसका जो यूज है ये पत्तियों के ऊपर इसका छिड़काव करके जो नाइट्रोजन की जो पूर्ति है इसको पूरा किया जाएगा, जिसके अंदर जो प्रोडक्शन है इसके अंदर तेजी के साथ साथ जो एनवायरनमेंट है ये भी सुरक्षित रहता है, क्योंकि इसका जो यूज है ये पत्तियों पर छिड़काव के रूप में होता है और ये सामान्य दानेदार जो यूरिया है इसकी तरह जमीन में जाकर मिट्टी को भी ये दूषित नहीं करता है। तो इसका जो उद्घाटन है, जो पहले नैनो तरल यूरिया जो प्लांट है इसका उद्घाटन गांधीनगर गुजरात के अंदर किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी ने गांधीनगर स्थित महात्मा मंदिर पर सहकार से समृद्धि कार्यक्रम को संबोधित किया और इन्फो के नैनो जो लिक्विड यूरिया प्लांट है इसका वर्चुअली इन्होंने उद्घाटन किया है और ये दुनिया का पहला नैनो लिक्विड यूरिया प्लांट है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि केंद्र यूरिया पर प्रति बोरी तीन हजार दो सौ रुपए तथा डीएपी पर दो हजार पाँच सौ रुपए की सब्सिडी दे रहा है और देश फर्टिलाइजर की जरूरत का एक चौथाई विदेश से आयात करता है। नैनो जो लिक्विड यूरिया के इनोवेशन से हम आत्मनिर्भर की ओर जो है हम बढ़ रहे हैं। तो इस तरीके से अब जो है लिक्विड जो यूरिया है ये यूज होने वाला है। चलिए टॉप फाइव वर्ड्स फर्स्ट को हम रिवाइज कर लेते हैं। Which has become the first country in the world to launch global security initiatives? तो ये जो लॉन्च किया गया है ये चाइना के अंदर लॉन्च किया गया है। The world's first taxi flying airport Urban Air One Vertiport has been built in which country? दुनिया का जो पहला टैक्सी फ्लाइंग एयरपोर्ट है अर्बन एयर वन वर्टिपोर्ट ये इंग्लैंड के अंदर बनाया गया है। इसके बाद में बात करें which has become the world's first airline to use solar fuel, तो ये है स्विस इंटरनेशनल एयरलाइन है। Which has become the first country in the world to give legal rights to protect wildlife from abuse. जो वन्य जीवों को दुर्व्यवहार से बचाने के लिए जो कानूनी अधिकार देने वाला वर्ल्ड का जो फर्स्ट जो कंट्री है ये बनी है इक्वाडोर बनी है। Which has become the first country in the world to allow drone flying in civil air space, तो ये कौन सा देश बना है? ये इसराइल के अंदर ये परमिशन मिली है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है when is the international day of UN peace keepers 2022 celebrated? संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया जाता है 29 मई को ये मनाया जाता है। डिटेल से हम इस डे के बारे में बात करें तो संयुक्त राष्ट्र हर साल 29 मई को जो international day of United Nation peace keepers जो डे है ये सेलिब्रेट करता है और संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 3900 से अधिक जो शांति सैनिकों को सम्मानित करने के लिए ये मनाया जाता है, जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र के तहत अपनी जान गंवाई है।
और ये 29 मई को ही क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि पहला संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन 29 मई 1948 को स्थापित किया गया था और इस शांति रक्षा मिशन की जो स्थापना है, ये युद्ध विराम समझौते की निगरानी के लिए की गई थी, जिस पर इजराइल और अरब के बीच हस्ताक्षर किए गए थे। टॉप फाइव डेज़ को रिवाइज करें तो World Telecommunications and Information Society जो डे है, ये हमने 17 मई को सेलिब्रेट किया है। इंटरनेशनल फैमिलीज़ जो डे है, ये 15 मई को सेलिब्रेट किया है। वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे हमने 14 मई को सेलिब्रेट किया है। इंटरनेशनल नर्सेज जो डे है, ये 12 मई को सेलिब्रेट किया है। नेशनल डेंगू डे हमने 16 मई को सेलिब्रेट किया है। फोर नंबर क्वेश्चन है what is the position of India in the medal tally of ISSF Junior World Cup 2022 ISSF junior विश्व कप 2022 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पे रहा है? तो भारत की जो पोजीशन है, ये फ़र्स्ट पोजीशन पे रहा है। International Shooting Sports Federation Junior विश्व कप 2022 जर्मनी के सुहल में ये ऑर्गेनाइज किया गया था और भारतीय दल का जो नेतृत्व है, ये इक्का निशानेबाज मनु भाकर और सौरभ चौधरी ने किया और आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2022 में भारतीय जूनियर शूटिंग टीम कुल मिलाकर पहले स्थान पे रही है। इन्होंने जो है तेरह जो है गोल्ड, पंद्रह जो सिल्वर, फाइव जो है इन्होंने ब्रॉन्ज सहित जो तैंतीस मेडल इन्होंने जीते हैं और फोर जो है गोल्ड मेडल के साथ में इटली ये सेकंड पोजीशन के अंदर इसमें रही है। 2021 की बात करें आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप के जो लास्ट एडिशन था, इसके अंदर भारत ने 43 जो मेडल है ये जीते थे, जिनमें थे 17 जो है गोल्ड मेडल 16 सिल्वर मेडल 10 ब्रॉन्ज मेडल सहित जो है मेडल टेली के अंदर ये उस टाइम भी टॉप पे रहा था। चलिए top three countries in the medal tally की बात करें तो इंडिया इसके अंदर फ़र्स्ट पोजीशन पे है। इन्होंने 33 जो है ये टोटल जो पदक है ये जीते हैं, इसके अंदर 13 गोल्ड 15 सिल्वर और 5 जो है ये कांस्य पदक जीते हैं। और सेकंड पोजीशन पे इटली रहा है, इन्होंने जो टोटल मेडल है ये जीते हैं 11, इसके अंदर चार गोल्ड, दो सिल्वर और पाँच जो है ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीते हैं। थर्ड पोजीशन पे पोलैंड रहा है, टोटल जो मेडल है ये सात इन्होंने जीते हैं, इसके अंदर चार गोल्ड और एक सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीते हैं। और इसका वेन्यू कहाँ था, ये सुहल जर्मनी के अंदर ये आयोजित किया गया है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, in the year 2021-22 which has become the largest trading partner country of India by overtaking China. वर्ष 2021-22 में चीन को पछाड़कर भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश कौन सा बना है? तो ये बन गया है अमेरिका। 20 का करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो 2021 और 22 में अमेरिका चीन को पछाड़कर भारत का लार्जेस्ट ट्रेंडिंग पार्टनर बन गया है, जो दोनों देशों के बीच में स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक टाइज को रिफ्लेक्ट करता है। और जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के फिगर्स के अकॉर्डिंग 2021-22 में अमेरिका और भारत का जो बाइलेटरल ट्रेड है ये बढ़कर 119.42 अरब डॉलर तक पहुँच गया है, जो 2020 और 21 में 80.51 अरब डॉलर था। और इन फिगर्स के अकॉर्डिंग 2021-22 में भारत का अमेरिका को जो एक्सपोर्ट्स है ये इंक्रीज होकर 76.11 अरब डॉलर तक पहुँच गया, जो इससे पहले जो फाइनेंशियल ईयर था इसके अंदर 51.62 अरब डॉलर रहा था। अमेरिका की बात करें, America is located in the continent of North America, United State of America, और इसकी जो कैपिटल है ये क्या है, वॉशिंगटन डीसी है। यहाँ पे जो करेंसी है ये यूएस डॉलर चलती है। फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट कौन है, जो बाइडन है। वाइस प्रेसिडेंट यहाँ पे है कमला हैरिस। और America space agency is named, तो इसका नाम क्या है, नासा, और इसका जो हेडक्वार्टर है ये वॉशिंगटन डीसी के अंदर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, where has the third global organic expo 2022 started to promote organic farming. जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 कहां पर शुरू हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये न्यू दिल्ली के अंदर स्टार्ट हुआ है। ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात करें तो ये क्या है, आजकल जो जनसंख्या विस्फोट है आज पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम बनती जा रही है, और जो पॉपुलेशन का बढ़ना है इससे क्या होगा, जो फूड है इसकी जो आपूर्ति है इसके अंदर प्रॉब्लम होगी, और फूड जो प्रॉब्लम है इसके लिए जो इंसान है ये तरह तरह के जो एक्सपेरिमेंट है ये करता रहता है और एक ऐसी होड़ पैदा करता है जिससे अधिक प्रोडक्शन हो, और अधिक प्रोडक्शन के चक्कर में जो इंसान है ये रासायनिक और जो खतरनाक अजैविक जो पदार्थ होते हैं उनका यूज लेने लगता है, जो हमारी हेल्थ के ऊपर बहुत ही हार्मफुल इफेक्ट डालता है। और जैविक जो कृषि है इसका जो अभिप्राय है तो ये ऐसी प्रणाली है, ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर जो रासायनिक खाद है, जो कीटनाशक दवाएं हैं, इसका यूज नहीं किया जाता, बल्कि इसके स्थान पर जो जैविक खाद है या जो प्राकृतिक खाद है इसका यूज होता है। और ये जो कृषि की एक पारंपरिक विधि भी मानी जाती है जिसमें जो धरती है, भूमि है, इसकी उर्वरकता में सुधार होने के साथ ही जो एनवायरनमेंट है, ये जिसका पोल्यूशन है ये भी कम होता है। तीसरा global organic expo 2022 organic producers, aggregates, processors, value chain integrators और इंडस्ट्रीज पार्टनर्स के लिए एक उपयुक्त थीम मानवता के लिए लाभप्रदता के साथ वैश्विक स्तर के सम्मेलन की पेशकश करके एक प्रमुख मंच बनने की ओर ये अग्रसर है। और पिछले प्रोग्राम्स में 200 से अधिक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट सर्विस कंपनियों ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया और ये दुनिया को ऑर्गेनिक्स के क्षेत्र में काम दिखाने का एक शानदार अवसर ये प्रदान करता है।
ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो नए जो कस्टमर है इसका पता लगाने और एग्जिस्टिंग कस्टमर सप्लायर्स और पार्टनर्स के साथ फेस टू फेस बातचीत करने का ये अवसर देता है। कॉम्पिटिशन्स को समझने और मार्केट एनालाइज करने के लिए ये जो प्रोग्राम है ये 360 डिग्री अप्रोच ये होने वाला है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, which state government has launched Indira Gandhi urban employment guarantee scheme 2022? Indira Gandhi शहरी रोजगार गारंटी योजना 2022 को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो ये राजस्थान सरकार के द्वारा ये स्टार्ट की गई है। डिटेल से बात करें तो राजस्थान की जो मुख्यमंत्री है श्री अशोक गहलोत, इन्होंने इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना के इम्प्लीमेंट के लिए नए नियमों को इन्होंने एक्सेप्ट किया है और महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के बाद तैयार की गई योजना गहलोत के द्वारा 2022 और 23 के बजट में मेट्रोपॉलिटन एरिया में रोजगार पैदा करने के लिए ये पेश की गई थी। और न्यू अर्बन एम्प्लॉयमेंट स्कीम के तहत जो अर्बन एरियाज है इसके अंदर रहने वाली जो फैमिलीज है ये हर साल 100 दिन का रोजगार इनको मिलने वाला है। और एक ऑफिशियल रिलीज के अनुसार स्टेट गवर्नमेंट एम्बिशियस स्कीम पर हर साल 800 करोड़ रुपए का जो इन्वेस्ट है ये करेगी। और नए इंस्ट्रक्शंस के according residing local body area में 18 से 60 साल के जो एज के सभी लोगों को उनके जन आधार कार्ड का यूज करके इस सिस्टम के तहत एनरोल किया जाएगा। और इस जो ये प्रस्ताव है इसके तहत काम को राज्य और जिला समितियों के द्वारा अनुमोदित और किया जाएगा। चलिए राजस्थान से रिलेटेड टॉप फाइव जो करंट अफेयर है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। Which state of Rajasthan has celebrated its foundation day on 30 March 2022? तो ये जो है ये 33 नंबर का जो फाउंडेशन डे है ये मनाया गया है 30 मार्च को, उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हुई थी। Where is the world famous Maru festival organised? तो जो मरु फेस्टिवल है ये जैसलमेर राजस्थान के अंदर ऑर्गेनाइज किया जाता है। Which state of India has the largest number of household electrified through solar based system under Saubhagya scheme? जो सौभाग्य स्कीम है इसके अंडर भारत के किस राज्य में सौर आधारित सिस्टम के माध्यम से विद्युतीकृत घरों की जो संख्या है ये सबसे ज्यादा है? तो ये राजस्थान के अंदर है। Where will the Vayu Shakti exercise be organised by the Indian Air Force? जो वायु शक्ति जो एक्सरसाइज है इसका आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये पोखरण राजस्थान के अंदर किया गया है। Which state has announced a budget of rate 10 crore of promote animal husbandry? तो ये भी बना है राजस्थान। और जो गणगौर महोत्सव है ये कहाँ मनाया जाता है? ये भी राजस्थान के अंदर मनाया जाता है। इसके अलावा बात करें बिना रुकावट डिजिटल जो सेवाएं है ये देने के लिए एल रूट जो सर्वर स्थापित करने वाला जो भारत का पहला राज्य बना है तो ये भी राजस्थान बना है।
एट नंबर क्वेश्चन है, where has the Delhi customs zone launch project Nigah to track inland container depots? Delhi सीमा शुल्क क्षेत्र ने अंतर्देशीय कंटेनर डिपो को ट्रैक करने के लिए प्रोजेक्ट निगाह कहां पर शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये गुरुग्राम के अंदर स्टार्ट हुआ है, ए इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो chief commissioner custom zone area Surjit Bhujbal ने आईसीडी गढ़ी हरसरू गुरुग्राम में जो प्रोजेक्ट निगाह है इसको इनोग्रेट किया है और आईसीटीएम को कस्टोडियम मेंबर्स जीआरएफएल के सहयोग से ये डेवलप किया गया है और ये जो है ये सभी पार्टिसिपेंट्स को प्रोजेक्ट का लाइव डेमो इसके अंदर दिया गया है। इस प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो ये जो प्रोजेक्ट है ये N I G A H I C T M I C D container tracking modules का यूज करके कंटेनर को ट्रैक करने की ये इनिशिएटिव्स है, जो आईसीडी के अंदर कंटेनर की जो आवाजाही है इसकी बेहतर दृश्यता में ये हेल्प करेगा और ये सीमा शुल्क को लंबे समय से खड़े कंटेनरों में तेजी लाने और समय पर मंजूरी की निगरानी करने में हेल्प करेगा, जिससे लीड प्रिवेंशन चेक इंश्योर करने के साथ साथ बिजनेस करने में इजी होगी। चलिए दिल्ली से रिलेटेड क्वेश्चन है तो दिल्ली की बात करें तो विनय कुमार सक्सेना यहाँ के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर है। Delhi government sign a knowledge sharing agreement with the Punjab government. The education song इरादा कर लिया है हमने has been release in Delhi. The Delhi government constituted a field task force for the rehabilitation of homeless children. और जो प्यूटल फेस्टिवल है, पपेट जो फेस्टिवल है, ये ऑर्गेनाइज किया जाता है दिल्ली के अंदर। और school health clinic has been inaugurated in Delhi. तो स्कूल जो हेल्थ क्लिनिक है इसका इनॉग्रेशन दिल्ली के अंदर किया गया है। और अदर पोर्टल्स की हम बात करें तो जो कौशल रोजगार निगम पोर्टल है इसका जो संबंध है ये हरियाणा से है, हरियाणा गवर्नमेंट ने इसे लॉन्च किया है। और रक्षा मंत्रालय ने जो पहले के सैनिक है, पूर्व सैनिक है और उनके आश्रितों की पेंशन संबंधी शिकायतों को हल करने के लिए एक ऑनलाइन रक्षा पेंशन शिकायत निवारण पोर्टल की स्थापना की है। इसके बाद में बात करें अश्विनी वैष्णव जो केंद्रीय संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और रेलवे मंत्री है, इन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में ब्रॉडबैंड सेवाओं की कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए गति शक्ति संचार पोर्टल को लॉन्च किया है। और जो सड़क दुर्घटना है इसकी तत्काल जानकारी प्रदान करने के लिए ई डी ए आर पोर्टल को लॉन्च किया है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, who has launched Indian business portal for Indian exporter and overseas buyers? भारतीय निर्यातकों और विदेशी खरीदारों के लिए भारतीय व्यापार पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा अनुप्रिया पटेल के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। Commerce and industry state minister Anupriya Patel ने 27 मई 2022 को नई दिल्ली के अंदर इंडियन बिजनेस पोर्टल को इन्होंने लॉन्च किया है। और ये जो पोर्टल है ये Indian exporter and foreign buyers के लिए एक इंटरनेशनल ट्रेड हब के रूप में ये काम करेगी। और ये portal small medium enterprises exporter, artisans, farmers और को अपने जो प्रोडक्ट है इसके लिए मार्केट्स आइडेंटिफाई और ग्लोबली जो है उनकी सेल्स इंक्रीज करने के लिए, एम्पावर उनको बढ़ाने के लिए एक डिजिटल मार्केट ये होने वाला है। चलिए टॉप 5 ऐप एंड पोर्टल की हम बात करें। Who has launched the online portal My EV to ease the process of purchase of electric auto rickshaw? तो ये दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। Where has the central government launched Jan Bhagidari Empowerment Portal under the Digital Mission? तो ये जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। Government of which state has launched AP Seva 2.0 portal 2.0 to provide better service to citizen? तो ये आंध्र प्रदेश के अंदर लॉन्च किया गया है। Chief minister of which state has launched Kaushal Rozgar Nigam portal? तो ये हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। कोयला दर्पण जो पोर्टल है ये अनिल कुमार के द्वारा लॉन्च किया गया था। 10 नंबर क्वेश्चन है, where was the fourth regional security dialogue 2022 on the issue of Afghanistan held? Afghanistan मुद्दे पर चौथे क्षेत्रीय सुरक्षा संवाद 2022 का जो आयोजन है ये कहां पर हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये हुआ है दुशांबे तजाकिस्तान के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो फोर्थ रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग 2022 का जो आयोजन है ये तजाकिस्तान की जो कैपिटल है दुशांबे यहाँ पर हुआ है। और इस डायलॉग का जो एम है ये अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद कट्टरपंथ और आतंकवाद के बढ़ते खतरे से निपटने की जो कॉमन स्ट्रेटजी है इसको बनाना और वहां पे जो ड्रग ट्रैफिकिंग है इसको रोकना है। और वेन्यू क्या है यहाँ पे दुशांबे तजाकिस्तान के अंदर ये हुआ है। इसका फोर्थ एडिशन था। प्रेसिडेंट फ्रॉम इंडिया तो ये कौन है? अजीत डोभाल है, national security adviser of India. चलिए कल के जो एमसीक्यू हैं उन्हें हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला भारत का पहला मेट्रो सिटी कौन सा बना है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा कोलकाता वेस्ट बंगाल बना है। ए इसका करेक्ट आंसर है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू पायलट कौन बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है कैप्टन अभिलाषा बराक बनी है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय लेखिका ने पहली बार हिंदी उपन्यास टॉम ऑफ सैंड के लिए अंतर्राष्ट्रीय जो बुकर प्राइज 2022 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जीता है गीतांजलि श्री को जीत मिला है। बी इसका करेक्ट आंसर है। फोर नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सिंग एसोसिएशन की एथलीट समिति की नई अध्यक्ष कौन बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है लवलीना बोर्गोहेन बनी है, ए इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के सबसे बड़े ड्रोन उत्सव भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का जो उद्घाटन है ये कहां पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये न्यू दिल्ली के अंदर किया गया है, ए इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, listen to your heart the London adventure नामक जो बुक है इसके ऑथर कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखी गई है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, भारत के पहले लेवेंडर जो फेस्टिवल है इसका इनोग्रेशन कहाँ किसने किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा किया गया है, सी इसका करेक्ट आंसर है। एट नंबर क्वेश्चन है, फ्रेंच रिवेरा फिल्म फेस्टिवल में किसे एक्सीलेंस इन सिनेमा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है नवाजुद्दीन सिद्दीकी को ये जो अवार्ड है ये दिया गया है, बीस का करेक्ट आंसर होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, किस देश की M U F G bank को गिफ्ट सिटी में शाखा खोलने की मंजूरी मिली है? तो इसका करेक्ट आंसर है जापान को, सी इसका करेक्ट आंसर है। टेन नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य में पाई गई बंदर की एक नई प्रजाति का नाम सेला पास के नाम पर रखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है अरुणाचल प्रदेश के अंदर ही पाई गई है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। फ्रांस की नई महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बनी है एलिजाबेथ बॉर्न बनी है, सी इसका करेक्ट आंसर है। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। तकनीकी कंपनी इंफोसिस के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज मिल जाएगी, वहां जाकर आप ज्यादा से ज्यादा इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आई होप आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा और क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी आपके डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.